है गाइस, तो हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे कि हमारा आज कहाँ कहाँ पे ट्रेड बना था और उसके पीछे का लॉजिक क्या था, और अगर आप वहाँ ट्रेड लेते तो आपको एक वहाँ पे अच्छा खासा प्रॉफिट होता। तो हम इन सारे पॉइंट पे बात करेंगे और इस वीडियो की शुरुआत करेंगे। इसमें दो वीडियो होगा, एक शॉर्ट सेक्शन में जो वीडियो आपको दिखेगा वो एक मिनट से कम का रहता है। अच्छा, उसके बाद में अगर उसका पूरा फुल वीडियो देखना है तो आपको वीडियो सेक्शन में जाके देखना पड़ेगा, ठीक है। चलिए हम लोग शुरुआत करते हैं कि आज कहाँ कहाँ पे हमारा ट्रेड बना था और वहाँ पे अगर हम ट्रेड करते तो हमको एक अच्छा खासा प्रॉफिट होता। तो एक चीज़ ध्यान रखिए कि जब भी सेलर के लेवल पे मार्केट ओपन होगा तो सेलर रिएक्ट करेगा, और बायर के लेवल पे मार्केट ओपन होगा तो बायर रिएक्ट करेगा। गैप अप हो गया और कैंडल सस्टेन नहीं कर रही है, पाँच मिनट की कैंडल नेगेटिव क्लोज हो गई है, तो समझिए कि वहाँ से सेलिंग आएगी। तो मतलब हमारा पहला ट्रेड ये बना, ठीक है। यहाँ पे हमें शॉर्ट करना था आज, जो हमने किया, ठीक है। तो अब हमने शॉर्ट तो कर दिया, लेकिन हम टारगेट कहाँ तक का रखें? तो टारगेट बायर का लेवल कहाँ का है? तो बायर का लेवल हमारा ये वाला है ना, तो हम यहाँ तक का टारगेट रखेंगे। मार्केट ने वहाँ हिट किया, अब इंतज़ार कीजिए। अब, अब कुछ नहीं करना है हमें, अब इंतज़ार करना है कि मार्केट हमारे लेवल पे अगेन मिलेगा तो हम शॉर्ट करेंगे। वो लेवल कौन सा होगा? अब कई बार लोगों को इंतज़ार नहीं होता है तो यहाँ बाई भी लोग कर लेते हैं। चलो बाई कर लिए तो उसका टारगेट क्या रखोगे? मान लो कि अगर आपने यहाँ बाई कर लिया, काफ़ी देर तक यहाँ मार्केट इंतज़ार किया है, उसके बाद मार्केट अगर लेवल निकालता है तो हम बाई करेंगे, ओके। लेकिन उस बाई का लेवल हमारे लिए क्या रहेगा कि हम वहाँ पे जाएँ तो हमें वहाँ पे प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए। इसके लिए पहले ये देखना पड़ेगा कि प्रीवियस सेलर का रजिस्टेंस यही था। प्रीवियस सेलर का रजिस्टेंस अगर आप यहाँ पे देखोगे ना ये वाला, तो सेम वही बन रहा है। चलो ठीक है, लेकिन हम उसको भी अभी नहीं मान रहे हैं, हम ये मान के चल रहे हैं यहाँ पे कि हम यहाँ से सीधे फिब मार देंगे, इस जगह से हम फिब मार देंगे इस लो का पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स पे है, तो यहाँ तक हमारा टारगेट रहेगा और यहाँ पे हम सेलिंग का ट्रेड बनाएंगे। तो अब ये बात आती है कि सेम जगह पे डबल टॉप बन जाता है तो थोड़ा कॉन्फिडेंस बढ़ जाता है, लेकिन यहाँ ऐसा नहीं हुआ। तो हम यहाँ सेलिंग का ट्रेड बनाएं या इंतज़ार करें, तो कुछ क्वांटिटी यहाँ सेल कर दें और उसके बाद में डबल टॉप बनता है या प्राइस एक्शन बनता है तो वहाँ नेक्स्ट क्वांटिटी डालेंगे हम। तो अगर हम देखें तो इस लेवल से हमारा मार्केट नीचे गया और नीचे जाने के बाद जब बाउंस बैक किया है तो बाउंस बैक पॉइंट फाइव और पॉइंट सिक्स पे आया, तो वहाँ पे हम नेक्स्ट क्वांटिटी डालेंगे, मतलब हम कुछ क्वांटिटी इस जगह पे डालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने कुछ क्वांटिटी डाल दिया।
अगेन अब ये लेवल क्या हुआ, अब ध्यान रखना कि अब ये जो सपोर्ट था वो टूट गया है, तो मार्केट नीचे जाएगा, जब वहाँ पे आएगा तो अगेन सेलिंग आएगी, मतलब या तो सेलिंग वहाँ मान के चलो या फिर इस लो से हाई मार्क करोगे तो पॉइंट फाइव परसेंट अगेन आपको मिल जाएगा वहाँ पे। तो आपको कुछ क्वांटिटी यहाँ ऐड करके चलना है। तो अगर आप देखो तो अब यहाँ पे क्वांटिटी ऐड करो या स्कैल्पिंग करो, कुछ भी करो, दोनों केस में आप प्रॉफिटेबल रहोगे इस जगह पे। और टारगेट रहेगा ये पुराना ट्रेंड लाइन जो बहुत पहले से आपको आ रहा है, ये वाला जो ट्रेंड लाइन है यही टारगेट था, हिट हो गया। टारगेट हिट होने के बाद में अगर आप बाई का ट्रेड करना है तो यहाँ से करो या फिर थोड़ा एक प्राइस एक्शन बनने दो। तो अब यहाँ से आप देखोगे इस हाई को मार्क करोगे तो आपको प्राइस एक्शन बन रहा है किस कैंडल पे, इस वाले, इस रेड कैंडल पे, ये वाला जो रेड कैंडल है ना, ये वाला, वहाँ पे आपको प्राइस एक्शन बना, वहाँ बाई करो। टारगेट हमको कहाँ तक का रखना है, तो रजिस्टेंस जो रहेगा वहीं तक का टारगेट रहेगा, और ये आपका टारगेट था और मार्केट ने वहाँ तक हिट किया। तो ये आपको आज कितना ट्रेड बना, एक दो तीन चार पाँच छः, मतलब मैक्सिमम चार ट्रेड कायदे से बना है। भले वो पंद्रह मिनट के जब उस, उस पर जाओगे तो चार ही ट्रेड होगा, लेकिन अगर पाँच मिनट पे आए तो छः ट्रेड हो गया है। लेकिन तीन चार ट्रेड एक दिन में बहुत होता है, उससे ज़्यादा ट्रेड करने की ज़रूरत नहीं है। और सारे लेवल आपको मिल जाते हैं, टारगेट का भी लेवल मिल जाता है और कहाँ हमें ट्रेड बनाना है उसका भी लॉजिक हमने बता दिया है। वीडियो पसंद आए तो सब्सक्राइब कर लेना।